बजट में किसानों के लिए कोई संतोज जनक कोई चीज गौर्मेंट नहीं दे बारी है गौर्मेंट ने चुनाव से पहले वादा करा था कि हम 14 दिन में गन्ने का भुगतान करेंगे जो कि एक साल में भी नहीं हो पाता पछली साल का पयमिट अब दस दिन पहले हुआ और तीन वहिने मिल गन्ना मिल चले होगे परदेश में सभी और एक भी दिन का अभी गन्ने का पयमिट नहीं करा गया पहले से होता है था कि किसानों कि किसी चीज़ भा टेऍक्स नहीं था अब GST लगा दी टेक्टरों के मसीन देगे इतने स्पिर पार्ट समेहंगे हो गे किसान अब उनको ले निपा रहा दूसरा जो ये गन्नों की जो गन्ने या किसी और फसल में जो दवाई डलती हैं कीट नासत या कोई भी खाद उन पर सब पर पैसे बढ़ा दी है तो ऐसे गो समास का प्रदेश अंख्षक हूं जो आज का बजट पेस किया गया है इसमें सबसे जाद अच्छा है हम लोगों के लिए है कि जो सीनिर सिटी जहने पिछत्तर साल के उनको के आर्ट ये दाखिल नहीं करने पड़े जो की बहुत रहत की बात है तो मतरदे निरा से इस बात क अज जो बजट हमने देखा उसमें कुछ फायदे आया कुछ नुक्सान है जैसे हम चारे दे कुछ इसमें रिटर्न बढ़ जाएगा इसमें बढ़ेगा वो नहीं बढ़ पाया दूसरा व्यापारियों के लिए हमने कहीं सारी हो जना है मांगी दिसमें कॉरोना काल में दिक कि ड्यूटी नों ने घटाई है उससे बहुत अच्छा क्या है उससे कम से कम जो एक आम खरीदार है उसे समान लेने में कुछ रेट घट जाएंगे कुछ उससे अच्छा फील होएगा क्योंकि अब शादियों का सीजन आ रहा है कुछ न को रेट घटेंगे तो पबलिक दो समान कुछ वाद दू लेलेगी उससे पजार वार बढ़ेगा संधह को हमारे जितने भी व्यापारि इसमें कहीं सारी योजनाएं जो हमें हमें उमीथे जैसे हमारे कोई वेपारी का समान जल जाता है तो उसमें सरकार को कुछ नो कुछ यहसे योजनाह देनी चाहिए जिससे हमें कुछ न कुछ न कुछ हमें फंड मिलता रही है। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें। अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।